नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। आज रविवार है तो रविवार विशेष का दिन है। आज बात करेंगे उस मुद्दे की जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा में उठाया, यानी मिज़ोरम में वायुसेना के बम वर्षक विमानों से अपने ही लोगों पर हमला, जो इस देश में पहली बार और आखिरी बार हुआ, ईश्वर न करे फिर हो। तो उस घटना का जिक्र करूँगा, तीन हिस्सों में पूरी बात बताऊँगा। पहला कि हुआ क्या था, एक, और इस बमबारी के बाद क्या हुआ वो और ज़्यादा भयावह था, वो क्या हुआ था, और तीसरा इसका संदर्भ क्या है, इसका अतीत क्या है, ये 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 नौबत आई क्यों, ये कैसे शुरुआत कैसे हुई इस समस्या की। इन ती, तीन हिस्सों में ये पूरी बात बताने की कोशिश करूँगा। तो वायुसेना के चार फाइटर जेट ऐजवाल के ऊपर उड़े 5 मार्च उन्नीस सौ छाछठ, 1966। पहले मशीन गन से हमला हुआ। जितने ट्राइबल थे वहाँ, मिज़ो ट्राइबल वही रहते थे, भागकर कोई किसी को गड्ढे में जगह मिली, किसी को जंगल में, किसी को नदी के पीछे, जहाँ जिसको जगह मिली पहाड़ पर भागकर बचने की कोशिश की। दूसरे दिन फिर बम गिराए गए। 5 मार्च उन्नीस सौ छाछठ से ये सिलसिला 13 मार्च तक चला। और इस, इस हमले के बाद जो है, जो मी, मिज़ो नेशनल आर्मी और मिज़ो नेशनल फ्रंट के लोग थे वो वहाँ से भाग गए। ये बात बिल्कुल सच है। और इसी को आधार बनाकर यह कहा जाता है कि indiragandhi ने बड़ा ही साहसिक फैसला किया। अपने लोगों पर कौन प्रधानमंत्री चाहेगा कि बम गिराया जाए, लेकिन स्थिति ऐसी हो गई थी कि देश को बचाना था, देश को अलगाववाद से बचाना था, खास तौर से मिज़ोरम के इलाके को। उस समय प्रदेश का बंटवारा नहीं हुआ था, पू-, पूरा नॉर्थ ईस्ट असम था। असम में मिज़ोरम का जो हिस्सा है, ऐजवाल और उसके आ-, आसपास का जो हिस्सा है, वहाँ से मिज़ो विद्रोहियों को भगा दिया गया। ये कामयाबी मिली। क्यों भगा दिया गया? क्योंकि उन्होंने 8 बटालियन का गठन कर लिया था, अपनी से मिज़ो नेशनल आर्मी बना ली थी। ललदेंगा उसके प्रमुख थे। ललदेंगा के नेतृत्व में, और ललदेंगा जो है वो कराची में रह रहा था पाकिस्तान के सन-, सेना के संरक्षण में। उसको ईस्ट पाकिस्तान और, और चीन से मदद मिल रही थी, हथियार और पैसा मिल रहा था।
तो ये इतनी कहानी अगर आप सिर्फ सुने तो आपको लगेगा कि इंदिरा गांधी का फैसला सही था, उन्होंने देश की एकता अखंडता बचाने के लिए यह फैसला किया। लेकिन बात इतनी नहीं है, बात इससे ज़्यादा की है। उसके अलावा इस बमबारी की एक एक वजह तो ये थी, दूसरी वजह ये थी कि सेना अपनी टुकड़ियों को भेज नहीं पा रही थी हेलीकॉप्टर से, उस पर भी स्नाइपर से हमला हो रहा था। तो सेना के पहुंचने की कोई कोई गुंजाइश नहीं बन रही थी, कोई रास्ता नहीं बन रहा था। और आप इंफ्रास्ट्रक्चर का अंदाज़ा लगाइए कि उस समय क्या था, सत्रह साल के जवाहरलाल नेहरू के शासन के बाद, कि वहाँ सेना को पहुँचने में एक दिन से 24 घंटे से ज़्यादा का समय लगता, इसलिए एयरफोर्स का इस्तेमाल करना पड़ा, ये तर्क दिया गया। अब इसमें और और कई बातें। एक, इस जो एयर स्ट्राइक है अपने ही लोगों पर, इस बात को छिपा कर रखा गया। इस घटना के तीन दिन बाद 8 मार्च उन्नीस को, 8 मार्च 1966 को इंदिरा गांधी का एक बयान छपा स्टैंडर्ड हेरल्ड, जो कलकत्ता का अखबार था, अब कोलकाता का अखबार था, उसमें कि वायुसेना के विमान रसद और और सैनिक टुकड़ी पहुंचाने के लिए उनका इस्तेमाल किया गया था। लेकिन लोगों का सवाल ये था कि उसके लिए फाइटर जेट की ज़रूरत क्या थी रसद पहुंचाने के लिए। इसका कोई जवाब सरकार के पास नहीं था। सरकार ने कभी ये स्वीकार नहीं किया कि एयर स्ट्राइक हुई थी, कभी ये स्वीकार नहीं किया गया कि फाइटर जेट से मशीन गन और उसके बाद बम गिराए गए थे। मशीन गन से हमला हुआ, उसके बाद बम गिराए गए थे। और इस इससे पहले एक चीज़ और हो चुकी थी एक मार्च को, जो लालदेंगा की ओर से हुई। एक मार्च उन्नीस को लालदेंगा ने घोषणा कर दी आज़ादी की भारत से, ग्रेटर मिज़ोरम के नाम से एक अलग देश बनाने की घोषणा कर दी और साथ में घोषणा की कि जो गैर मिज़ो रह रहे हैं उस इलाके में वो छोड़कर चले जाएं, नहीं तो मार दिए जाएंगे। ललदेंगा के जिन साथियों यानी मिज़ो नेशनल फ्रंट के जिन साथियों ने सरकार के सामने सरेंडर कर दिया था, उनको खोज खोज कर ललदेंगा के लोगों ने मारना शुरू कर दिया, उनकी हत्या शुरू कर दी थी। अब आप देखिए कि ये तो बमबारी से पहले की स्थिति थी और ये बमबारी का फैसला था सरकार का, जिसको अगर सरकार का फैसला था देश की एकता अखंडता को बचाने का, दे, देश की जो है अखंडता उसको अक्षुण्ण रखने का, तो उसको छिपाने की ज़रूरत क्या थी? ये एक बड़ा सवाल है जिसका जवाब कभी कांग्रेस की ओर से नहीं आया, न तो इंदिरा गांधी के रहते हुए न उसके बाद की सरकारों। और याद रखिए कि जनवरी उन्नीस में ही इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी थी देश की, शास्त्री जी की मौत के बाद, और ये घटना मार्च की है। अब दूसरा काम क्या हुआ? अब मिज़ो नेशनल आर्मी और मिज़ो नेशनल फ्रंट के खिलाफ सेना का अभियान शुरू हुआ। और इससे पहले मिज़ो नेशनल आर्मी ने मिज़ो, मिज़ोरम की ट्रेजरी पे कब्जा कर लिया था और असम राइफल के हेडक्वार्टर तक पहुँच गए थे। तो आप ये सब खबरें सुने, ये घटनाएँ सुने तो आपको लगेगा कि केंद्र सरकार का जो फैसला था, इंदिरा गांधी का जो फैसला था, बिल्कुल सही था। अब मैं आता हूँ दूसरी बात पर कि दूसरी घटना क्या हुई, जो इस बमबारी और इस एयर अटैक से ज़्यादा खतरनाक थी। मिज़ो नेशनल फ्रंट को रोकने के लिए रीग्रुपिंग ऑफ विलेजेस, ये एक अभियान चलाया गया। उस समय एकमात्र एक ही सड़क थी जो सिलचर से आती थी और राज्य के आखिरी छोर तक जाती थी। इस सड़क के दोनों ओर पहाड़ों पर जो है लोग बसे हुए थे, जंगलों में लोग बसे हुए थे, हज़ारों गांव थे। इन गांव के लोगों को कहा गया कि जो भी अपना सामान ले सकते हो ले लो और चलो। लेकर कहाँ, सड़क के दोनों किनारे इनको बसाया गया। कहा गया कि जो सामान नहीं ले जा रहे वो सब और घर अपना जला दो। जिन लोगों ने जलाने से मना किया उनके घर सेना से जलवा दिए गए। क्यों? उसका तर्क ये दिया गया कि यहाँ जिससे ये लोग फिर से भागकर ना आ सकें और मिज़ो नेशनल फ्रंट और मिज़ो नेशनल आर्मी के लोग यहाँ शरण न ले सकें। और सबको एक जगह रखने का मकसद ये बताया गया कि जिससे यो ये लोग मिज़ो नेशनल फ्रंट या मिज़ो नेशनल आर्मी में शामिल न हो सके। तो सड़क के दोनों ओर पूरब और पश्चिम कटीले तार लगाकर इनको जो है बसा दिया गया और इनको नाम दिया गया प्रोटेक्टिव प्रोग्रेसिव विलेजेस। अब आप समझिए कि ये जो जो पीपीवी बनाया गया, इसमें राशन के लिए निर्भर थे सेना पर। सेना से जो राशनिंग के तौर राशन मिलता था, खाने को उतना ही मिलता था, उससे ज़्यादा नहीं। उनकी खेती छूट गई, झूम यानी शिफ्टिंग कल्टीवेशन का जो उनका उनका कल्चर था वो सब छूट गया, उनकी ज़मीनें छूट गई। तो खाने की दिक्कत होने लगी, अनाज की दिक्कत होने लगी, लेकिन उनके सामने और कोई रास्ता नहीं था, वहाँ से निकल कर जा नहीं सकते थे, आर्मी के प्रोटेक्शन में थे। मिज़ोरम के सात सौ चौंसठ, seven hundred sixty four villages में से 516 को इन 10 पीपीवीज में यानी प्रोटेक्टिव प्रोग्रेसिव विलेजेस में लोगों को समो दिया गया। यानी सिमट कर 516 गांवों के लोग 110 पीपीवी में रखे गए। यानी मिज़ोरम की 95 परसेंट आबादी को पीपीवी में कैद कर दिया गया। अब सवाल यह है कि ये भारत सरकार को आइडिया आया कहाँ से? आप सुनेंगे तो और ज़्यादा चौंक जाएंगे। ये काम इससे पहले ब्रिटिश सरकार ने, अंग्रेज़ों ने किया था। कहाँ किया था? 20वीं सदी के आरंभ में ब्रिटेन ने बोयर युद्ध में मलाया में ऐसे ही पीपीवी बनाए थे। उसके बाद केन्या में भी माओ माओ विद्रोह जो हुआ उसको दबाने के लिए बनाया था। अंग्रेज़ों से सीखा कि लोगों का दमन कैसे किया जाता है। अंग्रेज़ों ने जिनके साथ किया वो अंग्रेज़ों के गुलाम थे, लेकिन ये स्वतंत्र भारतीय नागरिक थे, उनकी अपनी सरकार थी, चुनी हुई सरकार, उन्हीं की चुनी हुई सरकार थी जो उनके साथ इस तरह का व्यवहार कर रही थी। कहते हैं कि रूसी गुलाग और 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 जर्मन कंसंट्रेशन कैंप में भी इतने स्थानीय लोग इतनी कम जगह में नहीं रखे गए थे। इससे अंदाज़ा लगाइए अत्याचार का कि किन परिस्थितियों में वो लोग जी रहे थे। तो धीरे धीरे नतीजा ये हुआ, जब भुखमरी की हालत आने लगी तो विद्रोह होने लगा। तो 1971 में पहले दौर के कुछ पीपीवी तोड़े गए, फिर 1978 में सारे तोड़ दिए गए। अब इसके तीसरे पक्ष पर आते हैं कि आखिर ये स्थिति आए कैसे। ऐसा तो है नहीं कि मिज़ो नेशनल फ्रंट ने जो है मिज़ो नेशनल आर्मी बना ली, मिज़ो नेशनल फ्रंट बना लिया और, और सरकार करती क्या रही, सरकार क्या सो रही थी? ये सवाल ज़रूर पूछा जाना चाहिए कि आखिर ये नौबत आई क्यों, ये स्थिति आई क्यों। तो 1895 में अंग्रेज़ों से, ब्रिटिश हुकूमत से इस इलाके के ट्राइबल्स का युद्ध हुआ और 1995 में ही ब्रिटिश हुकूमत ने इस पर कब्जा कर लिया। कब्जा करने के बाद यहाँ मिशनरियों को भेज दिया और उन्होंने बड़े पैमाने पर धर्मांतरण कराना शुरू किया। 87% आबादी क्रिश्चियन बन गई। आज़ादी के बाद भी वो सिलसिला रुका नहीं। अब इस समस्या की असली जड़ को समझिए। 1959-60, उन्नीस सौ उनसठ साठ में इस इलाके में अकाल पड़ा। नेहरू सरकार ने मिज़ोरम के ट्राइबल्स को उनके अपने हाल पर छोड़ दिया। किसी तरह की कोई मदद केंद्र सरकार से नहीं मिली। ये असंतोष का बीज पड़ा यहाँ से और यहीं से जन्म हुआ ललदेंगा का। ललदेंगा और उनके साथियों ने मिलकर एक संगठन बनाया, मिज़ो नेशनल फेमीन फ्रंट, जिसमें सहायता जुटाई गई अलग-अलग जगहों से, प्रदेश के बाहर से भी, प्रदेश से भी, और लोगों की जो जो अकालग्रस्त इलाकों में लोग थे उनकी मदद करने की कोशिश हुई। ललदेंगा पूरे इलाके में लोकप्रिय हो गए। दूसरा कारण था असंतोष का कि 1956 में फजल अली की अध्यक्षता में स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन बना था। उसकी रिकमेंडेशन भाषा भाषा के आधार पर राज्य बनाने की थी। तो देश भर में कुल चौदह राज्य बने, चौदह राज्यों का गठन हुआ। उसमें से एक था असम। असम में ही ये सब सारे राज्य शामिल थे। नॉर्थ ईस्ट के जितने राज्य हैं सब असम में थे और राज्य की भाषा एकमात्र भाषा बनाई गई असमिया। इसकी भी नाराज़गी थी कि हमारी भाषा छीनी जा रही है, उसके बारे में कुछ नहीं किया गया। इनकी मांग शुरू में ये थी कि हमको यूनियन टेरिटरी बना दिया जाए।
जिसके लिए नेहरू सरकार तैयार नहीं हुई। उसके बाद इंदिरा गांधी की भी सरकार तैयार नहीं हुई। ललदेंगा दरअसल भारतीय सेना में हवलदार था। उसके बाद असम में अकाउंट्स डिपार्टमेंट में भी काम किया था उसने बाद में। धीरे धीरे भारत सरकार के प्रति, भारत के प्रति अलगाववाद की भावना मिज़ोरम में बढ़ने लगी और ललदेंगा उसका उसका जो है केंद्र बन गया, उसका नेतृत्व ललदेंगा के हाथ में आ गया। और ललदेंगा ने जब देखा कि दमन बढ़ता जा रहा है, तब उसने भागकर कराची में शरण ली। कराची और ईस्ट पाकिस्तान जो अब बांग्लादेश है, वहाँ से और चीन से उसको हथियार और पैसे मिलना शुरू हुए। पाँच साल में उसने मिज़ो नेशनल फ्रंट और उसके बाद मिज़ो नेशनल आर्मी बना ली, जिसकी आठ बटालियन तैयार कर ली, जो घात लगाकर सेना पर हमला करते थे। तो एक सशस्त्र विद्रोह की पृष्ठभूमि बनी। अगर अकाल के समय मीज़ो ट्राइबल्स की मदद की गई होती केंद्र सरकार की ओर से, राज्य सरकार की ओर से, तो शायद ये नौबत ना आती, शायद ललदेंगा कभी नेता ही नहीं बन पाते। उसके बाद ये पीपीवी का मामला, फिर ये ये हवाई हमले का मामला, इस सबने मिलाकर मीज़ो ट्राइबल्स को लगा कि भारत सरकार हमारे लिए कुछ करना नहीं चाहती, हमारे खिलाफ है। तो ये अलगाववाद की भावना जो है उनमें एक तरह से घर कर गई। पाँच मार्च को आज भी जो है इस दिवस को मिज़ोरम के लोग मनाते हैं और उस घटना को आज भी याद करते हैं। इस इस दिन को उन्होंने जोराम नी का नाम दिया है, यानी जोराम दिवस इस रूप में आज भी मनाया जाता है, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में भी किया था। एक बात शेखर गुप्ता ने अपने एक कॉलम लिखी है, उसकी पुष्टि करने का और कोई कोई जो है मेरे पास साधन नहीं था, तो उनकी बात को ही सही मान लेना चाहिए। जानकारी के आधार पर उन्होंने लिखा होगा कि जिन जो चार फाइटर जेट जिन्होंने बम गिराए थे और मशीन गन से हमला किया था, उनमें से दो फाइटर पायलट, उनका नाम सुनेंगे तो आप और ज़्यादा चौंक जाएंगे। उनमें से दो का नाम था, एक थे राजेश पायलट और दूसरे थे सुरेश कलमाड़ी। इन दोनों को कांग्रेस में किस तरह से पद मिले, संगठन में और उसके बाद सरकार में टिकट मिला, क्या-क्या हुआ, ये ये सब आपको पता है। तो अकाल के दो साल बाद मीज़ो नेशनल फ्रंट बनाया था लालदेंगा ने। अब आप समझिए किस तरह से समस्या को बढ़ने दिया गया, समस्या को हल करने का, इस अलगाववाद की भावना को रोकने का कोई प्रयास नहीं हुआ। तो जब प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि कांग्रेस के शासन में पूरे नॉर्थ ईस्ट की उपेक्षा हुई, तो वो गलत नहीं कहते हैं। पूरे नॉर्थ ईस्ट के विकास पर ध्यान ही नहीं दिया गया।
पिछले नौ साल में केंद्र सरकार के मंत्री 400 बार नॉर्थ ईस्ट का दौरा कर चुके हैं और उसके अलावा प्रधानमंत्री 60 बार दौरा कर चुके हैं। ये उन्नीस सौ सैंतालीस से 2014 तक की जितनी भी सरकारें रही हैं, उन सब के दौरान जो दौरे हुए हैं मिला दें तो भी उससे ज़्यादा है। नॉर्थ ईस्ट में जिस तरह से तेज़ी से इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट हो रहा है, संसद में खड़े होकर रक्षा मंत्री ए के एंटनी ने कहा कि सीमा पर इसलिए जो है इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट नहीं कर रहे हैं क्योंकि उससे चीन आक्रमण करेगा तो उसको अंदर घुसने में मदद मिलेगी। अब आप सोच देखिए, ब्लॉकेड एक आम बात थी। Arm forces special protection act बरसों बरस लागू रहा, अब बहुत थोड़े से हिस्सों में बचा है। मणिपुर के बहुत थोड़े से हिस्सों में बचा है, ज़्यादातर से हट गया है। असम के भी बहुत कुछ ज़िलों में रह गया है, ज़्यादातर जगहों से हट गया है। तो लोगों को जोड़ने की, मतलब जो मेन लैंड है उससे जोड़ने की कोई कोशिश ही नहीं हुई। अलगाववाद की भावना लगातार इसीलिए बढ़ती गई। पिछले छः सात साल में अलगाववाद की कोई घटना नहीं हुई है। ये जो मणिपुर की घटना हुई है, इसके अलावा पूरे नॉर्थ ईस्ट में इस तरह की कोई घटना नहीं हुई। अलग अलग राज्यों के जो सीमा विवाद हैं बहुत तेज़ी से सुलझाए जा रहे हैं। नॉर्थ ईस्ट का जिस तरह से डेवलपमेंट हो रहा, वहाँ जिस तरह से रोज़गार की अपॉर्चुनिटीज़ पैदा हो रही हैं, दूसरे विकास के साधन पहुँच रहे हैं, रेल पहुँच रही है, सड़क का मार्ग, एक्सप्रेसवे, हाईवे, उसके अलावा एयरपोर्ट जिस तरह से बन रहे हैं, वो सब नॉर्थ ईस्ट की तस्वीर बदलने वाले हैं। तो इसलिए जब प्रधानमंत्री कहते हैं कि नॉर्थ ईस्ट की कांग्रेस पार्टी ने उपेक्षा की तो कुछ गलत नहीं कहते। तो मिज़ोरम का जो ये कांड था उसको आज भेद खुलने के बाद कांग्रेस अपनी बहादुरी के रूप में दिखा रही है। सवाल यह है कि दुनिया में कोई ऐसी पार्टी, कोई ऐसा संगठन, कोई ऐसा नेता होगा जो अपने शौर्य को छिपाने की कोशिश करे। अगर ये अगर ये जो है साहसिक फैसला था, देश के हित में लिया गया फैसला था, तो इसको छिपाकर क्यों रखा गया लोगों से? indiragandhi ने क्यों झूठ बोला कि जो फाइटर जेट, चार चार फाइटर जेट रसद लेकर गए थे, ये कौन मानेगा इस बात को? लेकिन कांग्रेस पार्टी को लगता था कि जो नेहरू कहेंगे, जो indiragandhi कहेंगी, जो राजीव गांधी कहेंगे, उसको पूरा देश मानेगा, उसी को मानेगा। उसके विरोध में उससे अलग जो कुछ कहा जाएगा कोई नहीं मानेगा। समस्या इन लोगों की ये है कि वो दौर चला गया, वो परिस्थितियाँ चली गईं, वो जो उनकी साख थी परिवार की, वो खत्म हो चुकी है। उस साख के बचे खुचे हिस्से को बचाने के लिए इस तरह का प्रचार किया जाता है। लेकिन प्रधानमंत्री ने जब इस मुद्दे का लोकसभा में जिक्र किया तो बहुत से लोगों को आश्चर्य हुआ। बहुत से लोगों को शायद अब भी विश्वास नहीं होगा कि ऐसा हुआ था, लेकिन ऐसा हुआ था। देखिए, सच्चाई को आप बहुत देर तक छिपा नहीं सकते। जैसे पानी को बहुत देर तक रोक नहीं सकते, वो रास्ता बना लेता है अपना। अगर आप रास्ता नहीं बनाएंगे तो अपने आप बना देगा। उसी तरह से सच्चाई की भी एक बुरी आदत है कि वो छिप कर नहीं रह पाती, वो किसी न किसी रास्ते से किसी न किसी बहाने निकल कर सामने आ ही जाती है। वही हो रहा है, कांग्रेस की पुराने दौर की के जो कुकर्म हैं उनकी सच्चाइयाँ बाहर आ रही हैं एक एक करके। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।